प्रश्न, मयनामती और गोपीचंद्र की कहानी निम्नलिखित में से किस साहित्यिक कृति का हिस्सा है? आपका ऑप्शन है ए नाथ साहित्य, बी चंडीमंगल काव्य, सी मानसमंगल काव्य, डी संस्कृत महाकाव्य। आपका सही उत्तर है नाथ साहित्य। प्रश्न, चालुक्य वंश भारत के भाग में एक प्रमुख राज्य था। आपका ऑप्शन है ए पूर्वी, बी उत्तरी, सी दक्षिणी, डी पश्चिमी। आपका सही उत्तर है दक्षिणी। प्रश्न, निम्नलिखित में से किसने वर्ष 1503 में भारत में पहला यूरोपीय किला बनवाया था? आपका ऑप्शन है ए पुर्तगाल, B French, C British, D Dutch. आपका सही उत्तर है पुर्तगाल। प्रश्न, मुगल किसके वंशज थे? आपका ऑप्शन है A Ghiyasuddin Balban, B Mir Jumla, C Muhammad Tughlaq, D Genghis Khan. आपका सही उत्तर है चंगेज खान। प्रश्न, गुरु नानक का जन्म स्थान कौन सा था? आपका ऑप्शन है A Gurdaspur, B Amritsar, C Lahore, D Talwandi. आपका सही उत्तर है तलवंडी। प्रश्न, राजा शशांक जिसके खिलाफ हर्षवर्धन ने युद्ध की घोषणा की, वह राज्य का शासक था। आपका ऑप्शन है A Kanyakubja, B Junagadh, C Magadh, D Gaur. आपका सही उत्तर है गौड़। प्रश्न, पुरुष सूक्त किस वेद का एक मंत्र संग्रह है? आपका ऑप्शन है A Atharvaveda, B Yajurveda, C Rigveda, D Samaveda. आपका सही उत्तर है ऋग्वेद। प्रश्न, प्राचीन भारत में महाजनपदों के शासकों ने अपने क्षेत्र में से भाग नामक कर एकत्र किया। आपका ऑप्शन है ए किसान, बी चरवाहा, सी शिल्प व्यक्त, डी शिकारी और संग्रहकर्ता। आपका सही उत्तर है किसान। प्रश्न, की पालक माता महाप्रजापति गौतमी ऐसी पहली महिला थी जिन्हें भिक्षुणी के रूप में चुना गया था। आपका ऑप्शन है A Ashoka, B Buddha, C Arjun, D Bindusara. आपका सही उत्तर है बुद्ध। प्रश्न, भारतीय इतिहास में आठविक राज्य के रूप में किसे संदर्भित किया गया था? आपका ऑप्शन है ए दक्षिण भारतीय साम्राज्य, बी गणतंत्रवादी राज्य, सी वन साम्राज्य, डी मुगल साम्राज्य। आपका सही उत्तर है वन साम्राज्य।